You.
नमस्कार, मैं doctor captain Alok Ranjan, Patna, Rajendra Nagar, road number 12 में प्रैक्टिस करता हूँ और मैं एक मनोचिकित्सक हूँ। मैं आज मनोविकार संबंधी विषय पर आपसे चर्चा करना चाहता हूँ। स्वास्थ्य की परिभाषा विश्व स्वास्थ्य संगठन से प्राप्त होती है, जहाँ स्वास्थ्य के विषय में बताया गया है कि सिर्फ स्वास्थ्य बीमारियों से मुक्ति मात्र नहीं है, परंतु यह किसी भी व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक, सामाजिक एवं जैव सामाजिक संरचना का संपूर्ण तालमेल है। तो स्वस्थ व्यक्ति उसी को कहेंगे जो शारीरिक रूप से भी ठीक हो, जो मानसिक रूप से भी सुदृढ़ हो और एक स्तर पर उसकी सामाजिक सहभागिता हो, समाज में उसका एक स्थान हो, समाज उसे स्वीकार करे, वह सिर्फ बीमारियों से मुक्त न हो बल्कि उसके अंदर हर तरह से वह मानसिक रूप से कार्य करने में कुशल हो और शारीरिक रूप से भी उसके अंदर कोई विकार नहीं होने चाहिए। इतने सारे पैरामीटर दिए गए हैं स्वास्थ्य के, लेकिन आज हम मानसिक स्वास्थ्य पर प्रकाश डालेंगे और मानसिक स्वास्थ्य के विषय में आपसे बातचीत करेंगे। हमारे शरीर में कई ऑर्गन होते हैं, जैसे लीवर, जैसे हृदय, जैसे फेफड़े। उसी प्रकार हमारे शरीर का एक ऑर्गन है मस्तिष्क, ब्रेन। और ब्रेन को अगर प्रकट किया जाए, अगर ब्रेन का कार्य क्षमता पर प्रकाश डाला जाए, उसे हम कहते हैं मन। तो प्रतिदिन हमारे साथ कुछ न कुछ घटनाएँ होती हैं, उन घटनाओं के फलस्वरूप हमारा मस्तिष्क एक प्रतिक्रिया देता है और यह ठीक भी है। प्रत्येक व्यक्ति के साथ घटना और दुर्घटनाओं का एक चक्र चलता रहता है और यह स्वाभाविक होता है। लेकिन कुछ कुछ जगहों पर, कुछ केसेस में ऐसा देखने को मिलता है कि 15 दिन या अधिक समय बीत जाने के बाद भी व्यक्ति दुर्घटनाओं से वापस उबर नहीं पाता है। तो वैसी स्थिति में हम कहते हैं कि मस्तिष्क ठीक तरीके से काम नहीं कर रहा है और उसे मनोविकार की संज्ञा दी जाती है, मनोविकार का नाम दिया जाता है। जब ऐसे मनोविकार हमारे शरीर में उत्पन्न होते हैं तो कई तरह के हमें उनके सिम्टम्स नज़र आने लगते हैं, कई तरह के परिवर्तन नज़र आने लगते हैं। जैसे एक स्वाभाविक प्रतिक्रिया मस्तिष्क की है, जब दुर्घटना किसी भी व्यक्ति के साथ होती है, जब या समाज में हो या परिवार में हो, परिवार को छोड़ करके जितनी भी संस्थाएँ हैं वो सब समाज में आती हैं। तो समाज या परिवार में कोई भी दुर्घटना होती है या कोई भी घटना होती है, व्यक्ति अगर पंद्रह दिन से अधिक तक उन्हीं घटनाओं के बारे में सोचता रहता है और वो निष्क्रिय होने लगता है, तो हम कहते हैं कि वो व्यक्ति Depression की ओर, जो Depression आज एक काफ़ी गंभीर समस्या के रूप में उत्पन्न हो रही है और अभी हम देख रहे हैं कि क्रिकेट जगत में काफ़ी हाहाकार मचा हुआ है, खास करके ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट बोर्ड में कई खिलाड़ी रिटायरमेंट ले रहे हैं क्योंकि उन्हें Depression की समस्या आ रही है। और ये सिर्फ क्रिकेट नहीं, आधुनिक जगत में जितने भी फील्ड हैं, जितने भी क्षेत्र हैं, उनमें Depression की समस्या काफ़ी आम हो गई है। और एक उनका एक मूल कारण है हमारे समाज में परिवर्तन होना, हमारे समाज का आधुनिकीकरण होना। और आधुनिकीकरण में हम इस तरह से अपने आप को पाते हैं, इस जगह पर अपने आप को पाते हैं कि हम समझ नहीं पाते हैं कि हम कहाँ जा करके अपने आप को संतुष्ट देखेंगे। किसी भी क्षेत्र में हम अपने आप को संतुष्ट नहीं देख पाते हैं, या किसी भी क्षेत्र में होने के बावजूद भी एक ऐसी स्थिति होती है कि जहाँ पर हमें लगता है कि हम इससे कुछ ज़्यादा कर सकते थे, अधिक से अधिक प्राप्त करने की अपेक्षा। ये जो हमारे मन के अंदर हमेशा एक द्वंद्व चला होता है, वो जा करके कहीं न कहीं मनोविकार को उत्पन्न करता है और रोज़मर्रा के हमारे कार्यों में धीरे-धीरे वह और भी ज़्यादा घातक रूप से विघ्न डालने लगता है। और कई खिलाड़ी, यहाँ तक कि आजकल हम कई अपने डे टू डे प्रैक्टिस में हम देखते हैं कि कई तरह के हमारे पास पेशेंट आते हैं जो चाहते हैं कि हम जल्दी वीआरएस ले लें, इसलिए कि उनके अंदर मानसिक दबाव को सहने की क्षमता नहीं है। व्यक्ति अब धीरे-धीरे समाज में अकेला पड़ता जा रहा है। पहले उसके साथ परिवार हुआ करता था, समाज हुआ करता था, अब व्यक्ति एक इकाई के रूप में खुद को स्थापित कर रहा है और धीरे-धीरे हम देख रहे हैं कि कई सारे लक्षण उभर करके चले आ रहे हैं। जैसे अगर Depression के बारे में बात करें, जो अभी एक महामारी की तरह पूरे विश्व में फैल रहा है और भारत चूंकि एक विकासशील देश है, तो हमारे भारत में भी यह समस्या बहुत ही ज़्यादा बढ़ रही है। मानसिक स्वास्थ्य के कई सिम्टम्स होते हैं, मानसिक आरोग्य के कई सिम्टम्स होते हैं और उन सिम्टम्स में हम देखते हैं कि ऊर्जा में परिवर्तन, नींद में परिवर्तन, दिनचर्या में परिवर्तन, मूड में परिवर्तन। परिवर्तन का अर्थ है कि या तो व्यक्ति के जीवन में काफ़ी अधिक, वो व्यक्ति किसी भी चीज़ को अधिक बलशाली रूप से करने लगता है जो कि वो उस व्यक्ति के लिए स्वाभाविक नहीं है। जैसे उस व्यक्ति में अधिक ऊर्जा का संचार होना और अचानक निष्क्रिय पड़ जाना, ये दो तरह के मानसिक बदलाव हमें नजर आते हैं। नींद सबसे बड़ी समस्या है और नींद के लिए छह से आठ घंटे की नींद को हम संतुलित मानते हैं। जैसे संतुलित आहार जरूरी है व्यक्ति के जीवन में, वैसे ही संतुलित नींद भी जरूरी है। मस्तिष्क को भी आराम करने की आवश्यकता होती है। नींद या तो आ, किसी घटना, Depression के कारण व्यक्ति में स्वभावतः कम आने लगता है या व्यक्ति के ऊपर काम का इतना अधिक बोझ होता है, इतना अधिक प्रेशर होता है कि व्यक्ति खुद ही नींद को सेक्रीफाइस करने लगता है। और एक बाद में यह एक बीमारी का रूप धारण करके और एक महामारी का रूप धारण करके पेशेंट हमारे क्लिनिक में आते हैं और सबसे पहले जो आ, समस्या के रूप में वो हमें बताते हैं वो है नींद की समस्या, व्यक्ति में चिड़चिड़ापन, व्यक्ति के के भीतर असंतोष का पनपना, व्यक्ति अपने आप से खुश नहीं होता है और धीरे धीरे देखते हैं कि यह समस्या जटिल होती जाती है। व्यक्ति धीरे धीरे एकांकी रहने लगता है, वह समाज से अलग होने लगता है। जब वह समाज से अलग होता है, जब वह परिवार से अलग होने लगता है, तो एक और सिम्टम जिसे हम आजकल के दौर में कहते हैं कि व्यक्ति को लत लगी है, व्यक्ति दरअसल वह एक मानसिक समस्या है और व्यक्ति नशा के गिरफ्त में भी आना शुरू कर देता है, नशा के प्रभाव में आना शुरू कर देता है, क्योंकि वह अपने एकांकीपन को दूर करने के लिए कोई रास्ता उसे मिलता नहीं है और जो रास्ता वो आसान प्रतीत होता है वह है नशा का रास्ता। और ये नशा जो है एक सिम्टम भी है, एक बीमारी भी है और एक बीमारी को और अधिक रूप से सक्रिय करने वाला पदार्थ भी है। कई तरह के नशा हमारे दैनिक जीवन में हम पेशेंट यूज करते हैं और उन नशा का इतना अधिक दुष्प्रभाव होता है कि व्यक्ति में सिजोफ्रेनिया यानी मानसिक आवेग, संतुलन सब में उसको उसमें परिवर्तन आने लगता है। धीरे धीरे उसकी कार्यक्षमता घटती जाती है, धीरे धीरे उसमें ऊर्जा घटती जाती है। व्यक्ति सिर्फ एक ही दिशा में सोचता है कि उसे आज शाम को या उसका एक जो सेट पैटर्न है उस समय उसे उस चीज, उस नशे को प्राप्त करना है। तो नशा भी एक बीमारी नहीं है, एक मानसिक जो दुष्परिणाम होते हैं, मानसिक रोग होते हैं, उनका एक लक्षण है। उनका उनको उसको भी चिन्हित किया जाना चाहिए और उसका भी इलाज किया जाना चाहिए। जैसे अगर हमें नींद नहीं आती है तो उसके लिए हम एक मनोचिकित्सक से मिलते हैं, उसी प्रकार व्यक्ति अन्य दशाओं में भी मनोचिकित्सक के साथ बैठकर एक अपना बायोडेटा पेश करे। वो मनोचिकित्सक कुछ दवाओं के माध्यम से उस व्यक्ति के मस्तिष्क में जो केमिकल इम्बैलेंस उत्पन्न हो रहे हैं उन सब पर वो काबू पा सकता है और व्यक्ति को स्वस्थ मस्तिष्क, स्वस्थ मन और स्वस्थ तन, ये जो हमारा लक्ष्य है, इस तरफ वो ले जा सकता है। अब हम कोशिश करते हैं समझने की कि हमारा मस्तिष्क होता क्या है। मस्तिष्क एक बहुत ही जटिल तंत्र है। हमारे मस्तिष्क के दो पार्ट होते हैं, एक ब्रेन होता है और एक स्पाइनल कॉर्ड होता है। उन दोनों को बनाने के लिए तंत्रिका या नर्व न्यूरॉन का प्रेजेंस इंपॉर्टेंट होता है। जो न्यूरॉन की संख्या की बात करें तो ये आकाशीय गणित के बराबर होता है, मतलब इनकी संख्या असीमित होती है। लेकिन एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन तक अगर आप हमसे बात कर रहे हैं तो ये बात हमारे कान में, आपकी आवाज़ हमारे कान में आती है।
और कान में आने के बाद हमारे मस्तिष्क तक पहुँचती है। मस्तिष्क इस बात को सबसे पहले सुनिश्चित करता है कि उस बात को वो ठीक से रिसीव करे। तो मस्तिष्क एक रिसीवर है, कान के माध्यम से मस्तिष्क तक एक बात पहुँचती है। उसी तरह से हमारी आँखें हैं, उसी तरह से हमारा जिह्वा है, हमारे टंग है, उसी तरह से हमारा स्किन है। तो पाँच ऑर्गन है, पाँच तरह के हमारे पास मैसेजेस आते हैं। उन पाँचों मैसेज को डिकोड करना मस्तिष्क का काम है। कभी-कभी क्या होता है कि हमारे पास जो मैसेजेस आते हैं, या तो मैसेज गलत आते हैं, हमारे कान में कोई खराबी होती है, हमारे आँख में कोई खराबी होती है, हमारे स्किन में कोई खराबी होती है, जिससे मस्तिष्क उनको रीड करता है। और कभी-कभी हमारे मस्तिष्क में भी कोई खराबी हो जाती है, जिससे कि हमें कोई मैसेज अचानक से प्राप्त हो जाते हैं जो कि स्वाभाविक रूप से प्रकट नहीं थे। उदाहरण के तौर पर हम हेलुसिनेशन की बात करते हैं। व्यक्ति को कुछ न कुछ दिखाई पड़ने लगता है, व्यक्ति को कुछ न कुछ सुनाई पड़ने लगता है। सामान्य तौर पर वहाँ कुछ नहीं होता है, कुछ नहीं हो रहा होता है, तो लेकिन मस्तिष्क जो डिकोड करता है उसके पास एक अनावश्यक सूचना पहुँच जाती है, क्योंकि हमारे कुछ जो हमने पहले बताया था कि दो न्यूरॉन के बीच जो एक मैसेज को मस्तिष्क तक पहुँचाने के लिए केमिकल्स का प्रयोग शरीर करती है और उन केमिकल में असंतुलन होने के वजह से कभी-कभी कुछ चीज़ें नहीं भी होती हैं तो वो हमें दिखनी चालू हो जाती हैं। तो पांच तरह के हमारे रिसीवर हमने बताए हैं, आँख, कान। आँख से हमें कुछ मतलब अगर हम हमारे मस्तिष्क में कोई गड़बड़ी है तो हमें कुछ चीज़ें ऐसी दिखाई पड़ती हैं जो नहीं दिखाई देनी चाहिए थी, कुछ ऐसी चीज़ें सुनाई पड़ती हैं जो हमें नहीं सुनाई दी जानी चाहिए थी, कुछ ऐसे स्मेल नज़र आते हैं, कुछ ऐसी महक आती है जो कि नहीं होनी चाहिए थी, कुछ ऐसे स्वाद आते हैं जो नहीं होनी चाहिए थी। लगता है कि शरीर पर कुछ रेंग रहा है जो कि स्वभावतः नहीं होता है, लेकिन मस्तिष्क में और जो केमिकल्स इम्बैलेंस होता है उसके कारण ये सब चीज़ें शुरुआत हो जाती हैं और इसे हम कहते हैं हेलुसिनेशन। तो पांच तरह के ऑर्गन हैं और पांच तरह के हेलुसिनेशन भी होते हैं। टैक्टाइल हेलुसिनेशन होता है, सेंसरी हेलुसिनेशन होता है, ऑल्फैक्टरी हेलुसिनेशन होता है, आई के द्वारा जो हम देखते हैं विजुअल हेलुसिनेशन होता है और ऑडिटरी हेलुसिनेशन होता है। अब इसके फलस्वरूप मस्तिष्क में एक प्रक्रिया होनी शुरू हो जाती है। व्यक्ति को आ, कुछ भी दिखाई पड़ रहा है तो व्यक्ति का मस्तिष्क उसके प्रति प्रतिक्रिया उत्पन्न करेगा। व्यक्ति को ऐसा लगता है कि वह, हम सामाजिक रूप से ऐसा देखते हैं कि व्यक्ति किसी से बात कर रहा है, अपने आप से बात कर रहा है। दरअसल वह अपने आप से बात नहीं कर रहा होता, उसके मस्तिष्क में कुछ ऐसा प्रतीत होता है जिससे वह लगता है कि वह वह अब किसी और से बात कर रहा है, जबकि वह कोई और वहाँ पर उपस्थित होता नहीं है, या व्यक्ति को लगता है कि उसके शरीर पर कुछ रेंग रहा है, कुछ कीड़े रेंग रहे हैं। तो ये सब हेलुसिनेशन के लक्षण हैं और हेलुसिनेशन जब मस्तिष्क विकार काफ़ी ऊपर हो जाता है, काफ़ी अधिक बढ़ जाता है, सिजोफ्रीनिया तक की बीमारियों में या बाइपोलर मूड डिसऑर्डर या सिर्फ मूड डिसऑर्डर में भी इस तरह की परेशानियां आम बात हैं। अब हम निदान के विषय में बात करते हैं, इलाज के विषय में बात करते हैं। इलाज स्वयं से बिल्कुल ना करें। झाड़ फूक, जादू टोना, ज्योतिषी, ये सब व्यर्थ हैं। इनके पास अपना समय व्यतीत ना करें। अगर आपको लगता है कि आप किसी भी मानसिक समस्या से आए दिन रूबरू हो रहे हैं, आए दिन आपके जीवन में मानसिक स्वास्थ्य की समस्या प्रमुख रूप से आपको दिक्कत परेशानी महसूस करा रही है, तो आप किसी भी मनोचिकित्सक, अपने निकटतम मनोचिकित्सक से ज़रूर मिलें। आप मुझसे Medishala ऐप के थ्रू या मेरे क्लिनिक पर सीधे आकर के राजेंद्र नगर रोड नंबर 12 आशना मेडिकल हॉल में मिल सकते हैं, जहां से आपको चिकित्सीय परामर्श और इसके अतिरिक्त आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है, इस विषय में आपको जानकारी दी जाएगी।